Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, Delhi police driver interview viva जो कि ड्राइविंग टेस्ट स्किल टेस्ट के साथ साथ लिया जाएगा, और ये जो इंटरव्यू है ये 50 नंबर के पूछे जाएंगे, जो कि आप लोगों को पता होगा। तो इसमें आज हम लोग जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हर एक स्टूडेंट से एक ना एक ये जो चार पांच क्वेश्चन है इसमें से पूछा ही जाएगा। तो वो क्या रहेगा, देखिए ये हम लोग अपना बुक के सड़क पर आपात स्थिति में जो टॉपिक दिया गया है उसी टॉपिक से देखने वाले हैं। और इस टॉपिक में से बहुत सारे टॉपिक है, लेकिन इस टॉपिक में से जो आज हम लोग देखने वाले हैं वो क्या है, ब्रेक फेल हो जाने पे क्या करना चाहिए। क्या करना चाहिए, तो ब्रेक फेल हो जाने पे क्या करना चाहिए, तो इसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। उसके बाद देखिए जो सेकेंड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाएगा। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन है, स्टीयरिंग फेल हो जाने पर क्या करना चाहिए, तो इसका भी आंसर देखेंगे। उसके बाद देखिए अचानक टायर फटने पर क्या करना चाहिए, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे आपसे वहां पे डायरेक्ट पूछा जाएगा, बताइए सड़क पर आपात स्थिति में, यानी कि अगर मान लीजिए आप सड़क पे जा रहे हैं और आपसे ये, ये पूछा जाएगा कि आपका गाड़ी का ब्रेक फेल हो गया या फेल होने वाला है, तो क्या करना चाहिए, कैसे बचाव करना चाहिए, तो इसके बारे में हम आज देखने वाले हैं। उसके बाद सेकेंड स्टीयरिंग फेल हो जाने पर क्या करना चाहिए। थर्ड क्या है, अचानक टायर फटने पर क्या करना चाहिए। उसके बाद जो फोर्थ क्वेश्चन है आज का, अचानक सामने से वाहन आ जाए, यानी कि आपके सामने अगर अचानक कोई वाहन आ जाए तेजी में, तो आपको वहां पे क्या सतर्कता दिखाना चाहिए, ये सब आपसे पूछा जाएगा। ये चार पांच क्वेश्चन है ना, वी वी आई है, जितना स्टार इसमें मारना है ना उतना स्टार मार लीजिए, एकदम स्टार पे स्टार, स्टार पे स्टार, स्टार पे स्टार, जितना स्टार देना है जितना स्टार दे, दे दीजिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएंगे आएंगे पूछे पूछा जाएगा, इंटरव्यूअर द्वारा पूछा जाएगा। फिर जो स्टडी विथ Crazy Guru का स्टूडेंट है वो वहाँ पे बताएंगे, तो ऐसा बताना है कि इंटरव्यूअर नाचने लगे, तो वो कैसे जानकारी मिलेगी, तो बस आप हमारे साथ बने रहिए लास्ट तक। तो देखते हैं क्या है। देखिए ट्रेड टेस्ट डेट तो आ गया है, कब से है, ग्यारह अक्टूबर, दस अक्टूबर से आठ नवंबर तक है, सैटरडे संडे हॉलीडे है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं क्या है। देखिए इंटरव्यू, इंटरव्यू यहाँ पे दो पार्ट में पूछा जाएगा, नॉलेज ऑफ ट्रैफिक साइन हो गया, रोड सेंस हो गया। उसके बाद देखिए मेंटेनेंस ऑफ व्हीकल, तो ये सब से भी पूछे जाएंगे, पच्चीस पच्चीस नंबर के, पचास नंबर के पूछे जाएंगे, जिसमें फिफ्टी परसेंट मार्क्स दोनों में लाना अनिवार्य है। तो ये कैसे आएगा, जब हमारे साथ लास्ट तक बने रहिएगा तब ना, नहीं तो भले रिटर्न एग्जाम में आप अस्सी के आसपास या अस्सी प्लस स्कोर क्यों ना किए हो, फिजिकल दिए है उसमें तो क्वालिफाई नेचर के, ड्राइविंग टेस्ट में यहाँ पे 100 है, 100 में अ, अ, मतलब मैक्सिमम नंबर स्कोर कर लीजिएगा। और यहाँ 25 में से अगर 10 नंबर आ गया, 12.5 नंबर नहीं आया तो आपको फेल माना जाएगा, तो इसलिए यहाँ भी फोकस करना है। ओके, तो उसके बाद सर बुक वगैरह है क्या आपका? तो हाँ बुक है। अगर बुक परचेस करना चाहते हैं तो ये जो नंबर दिया गया है इसी नंबर पर आप परचेस कर सकते हैं। सर प्राइस भी है बुक का। हाँ देखिए बुक नहीं ई बुक बोल सकते हैं। ई बुक क्यों? बुक आपको पीडीएफ फॉर्मेट में भेजा जाएगा। 10 से 15 मिनट अगर मान लीजिए आप पेमेंट करते हैं, देखिए हंड्रेड रुपीज इसका प्राइस है, लेकिन अभी 20% इसका डिस्काउंट चल रहा है, तो एट्टी रुपीज में ये बुक दिया जाएगा। और बुक जो रहेगा पार्ट ए और पार्ट बी दोनों का रहेगा, ये ट्रैफिक नियम वाला और मेंटेनेंस ऑफ व्हीकल वाला दोनों का आपको बुक दिया जाएगा। एक का हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए जो ट्रैफिक नियम है उस ये जो बुक का जो विषय सूची है कुछ इस तरह के स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद समझ में आ जाएगा। उसके बाद जो व्हीकल मेंटेनेंस है उसका अलग विषय सूची है, टेंशन लेने की जरूरत, ये ड्राइविंग नियम वगैरह है। तो आज हम लोग देखिए यहाँ पे यूनिट सिक्स में यहाँ पे देखने वाले हैं, जैसे सड़क पर आपात स्थिति, यूनिट सिक्स में सिक्स पॉइंट वन जीरो ये टॉपिक हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले खुशी खुशी स्टार्ट करते हैं, लेकिन फिर से मैं बता दूं अगर बुक लेना चाहते हैं टाइम कम बचा है, इसी नंबर पे आप पेमेंट करके इसी नंबर पे व्हाट्सअप कीजिएगा, हम 10 से 15 मिनट के अंदर आपको हम बुक प्रोवाइड करा देंगे। चलिए खुशी खुशी पहले हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। तो क्लास क्या है आज का, यूनिट सिक्स है। यूनिट सिक्स में क्या है, सड़क पर आपात स्थिति। और सड़क पर आपात स्थिति क्या है तो पहले उसको ही डिफाइन करते हैं। तो देखिए यूनिट सिक्स कहाँ गया, आ, आने वाले हैं यूनिट सिक्स, ये सब अपना बुक का ही है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है एकदम। ये एम एस एम नियम वगैरह है, ये सब बताया गया है, इंपॉर्टेंट है। वहाँ से ड्राइविंग नियम में पूछा जाएगा जो बताइए एम एस एम नियम क्या है, तो आपको बताना पड़ेगा। अगर नहीं बताइएगा तो इंटरव्यू में फेल हो जाइएगा, और इंटरव्यू में फेल हो जाइएगा तो भले ही कितना अच्छा स्कोर किए हैं कहीं भी, वहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। चलिए अब हम लोग यहाँ पे देखिए जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, हाँ सड़क पर आपात स्थिति, तो इसको डेफिनेशन कर लेते हैं क्या है। जैसे चाहे आप कितनी भी सावधानी पूर्वक गाड़ी च, च, चला रहे हो या आपका वाहन कितनी ही अच्छी हालत में क्यों ना हो, किसी अनपे अनपेक्षित आपात स्थिति की संभावना हमेशा होती है। देखिए हम कभी-कभी क्या होता है कि आप भले सावधानी बरत रहे हैं लेकिन सामने वाला सावधानी नहीं बरत रहा है, ड्राइवर ये नहीं है कि आप ही ड्राइव कर रहे हैं रोड पे, सड़क पे तो बहुत सारे लोग ड्राइविंग कर रहे हैं, तो वहाँ पे बहुत सारे मतलब प्रॉब्लम आ जाती है। तो उसी प्रॉब्लम के बारे में हम लोग देखने वाले हैं, अगर प्रॉब्लम आ जाए तो क्या करना चाहिए। और यहाँ से एक दो क्वेश्चन पूछे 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 ही जाएंगे। ओके, तो इसलिए ये वीडियो एकदम इम्पोर्टेंट है। इस अनुभाग में ऐसी कुछ आपात स्थिति और उससे निपटने के उपायों के बारे में बताया गया है। तो सबसे पहले क्या है, तो पहला जो हम लोगों ने आपको बताया था कि ब्रेक फेल हो जाने पर क्या करना चाहिए, या ब्रेक फेल होने वाला है या हो जाए तो इसके बचने के लिए क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले एक बेसिक जो अपना माइंडसेट रहता है कि आपको गाड़ी चलाने से पहले ब्रेक वगैरह, ब्रेक, क्लच, एक्सेलेटर, ये तीन चीज़ तो देखना ही पड़ता है जो सही से काम कर रहा है कि नहीं, क्योंकि ये तीनों ये तीनों पे ही तो अपना गाड़ी चलता है। तो इसलिए तो देखते हैं इसके बारे में। यदि आपको ब्रेक संबंधित समस्या की चेतावनी दिखाई, संकेत दिखता है, यानी जो पहले हम बताया, अगर मान लीजिए आप गाड़ी चलाने से पहले ब्रेक, ब्रेक ले रहे हैं तो ब्रेक सही से नहीं लग रहा है, तो आपको जहां जा रहे हैं वहां जाने से पहले कोई नज़दीक के सर्विस सेंटर में जाइए और उसको सुधरवाइए। ओके, तुरंत अधिकृत सर्विस सेंटर पर उसकी जांच करवाए, जो मैं बताया हूं। उसके बाद देखिए, यदि वाहन चलाते समय आपको ब्रेक फेल होने का शक हो तो ब्रेक पैडल को जोर से कई बार दबाए। यानी कि मान लीजिए आप वाहन चला रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि ब्रेक ले रहे हैं और ब्रेक लग नहीं रहा है, तो आपको क्या करना है, ब्रेक पैडल को ब्रेक पैडल को कई बार जोर से, बार बार, जैसे देखिए ब्रेक में भी पिस्टन, सिलेंडर, वैक्यूम, जैसे कोई कोई में ब्रेक भी कई प्रकार के होते हैं। एक होते हैं अभी जो वैक्यूम वाला ब्रेक आ गया है तो उसमें पिस्टन सिलेंडर लगे रहते हैं, तो उसमें क्या होता है, वैक्यूम जहाँ पे क्रिएट रहता है वहाँ पे एयर कोई भी लीकेज के कारण एयर पहुंच जाता है, तो वो कारण वो ब्रेक नहीं लग पाता है। तो ब्रेक के जो वर्किंग प्रिंसिपल है ना, उसके बारे में हम समझाएंगे तो पूरा आप समझ जाइएगा। तो उसमें क्या होता है कि अगर ब्रेक लेने पर भी ब्रेक नहीं लगता है तो आप बार बार अगर आपको उसको प्रेशराइज कीजिएगा तो उसमें वैक्यूम क्रिएट हो जाता है और ब्रेक लगने लगता है। उसके बाद गाड़ी रुक जाए, उसके बाद आप ब्रेक सही करवा के ही आगे बढ़े। तो यहाँ पे ये बोलना चाह रहा है। उसके बाद देखिए, इससे ब्रेक में वाहन रोकने के लिए पर्याप्त दाब बन जाता है। तो जो मैं बताया हूँ, जो उसमें वैक्यूम फिर से क्रिएट हो जाता है बा, बार बार वो पैडल को जोर से दबाने पे। ओके, उसके बाद यदि इससे लाभ न हो तो वाहन को रोकने के लिए धीरे धीरे पार्किंग ब्रेक लगाए। एकदम एकाएक नहीं लगा देना है। क्यों नहीं लगाना है समझ रहे हैं ना, पार्किंग ब्रेक स्पीड में गाड़ी रहेगा तो वो आपके लिए नुकसान हो सकता है, इसलिए जो पार्किंग ब्रेक है वो धीरे धीरे। यदि यातायात कम हो तो आप धीरे धीरे वाहन को रोकने की स्थिति में, यानी आपके पास समय और स्थान दोनों हो। यानी कि कभी-कभी ब्रेक फेल होता है तो जल्दी रोकना पड़ता है, तब पार्किंग ब्रेक का यूज करना चाहिए। अगर आपके पास समय काफ़ी है तो क्या करना है, जैसे गाड़ी रोकते हैं ना तो उसको धीरे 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 एक्सेलेटर के माध्यम से, क्लच के माध्यम से आप गाड़ी को, मतलब टॉप गियर में है तो उसको लो गियर में लाइए, तो वैसे करके आप गाड़ी रोक सकते हैं। ओके, तो ये करना है अगर आपके पास टाइम है तब, अगर टाइम नहीं है तो ये सब जो कई बार पैडल को दबा के देखना है। उसके बाद क्या करना है कि इसको पार्किंग ब्रेक धीरे धीरे लगाना है, अगर टाइम ना रहे तब की बात है।
यदि आपके पास समय और स्थान दोनों हो तो वाहन को छोटे गियर में डाले और फिर उसे छोटे गियर में डाले। यानी जो मैं बताया कि वाहन को अगर टॉप गियर में है तो उसको नीचे के गियर में लाइए और वाहन को रोकिए। जब तक आपका वाहन बहुत धीमे न हो जाए ऐसा करते रहे। इसके बाद वाहन को सड़क के एक ओर ले जाए, हैंड ब्रेक लगाकर रोक दे। उसके बाद सर हैंड ब्रेक क्यों नहीं लगा देंगे, हैंड ब्रेक ही एक बार में लगा देंगे। मैं फिर से बता दूं कि हैंड ब्रेक अगर आप लगाइएगा स्पीड गाड़ी में तो फिर नुकसान आपको ही होगा। तो क्या नुकसान होगा तो वो कमेंट में बताइएगा और समझ रहे हैं जी क्या होगा। ऐसी स्थिति में निकटता गैराज तक वाहन को चलाकर ले जाने का प्रयत्न न करें, अपितु सहायता की प्रतीक्षा करें। बहुत सारे ऐसे हैवी ड्राइवर जिसको बोलते हैं, ये सोचता है कि ब्रेक फेल हो गया है चलो थोड़ा आगे तक ले जाते हैं, जहाँ पे देखिए बिना ब्रेक का वाहन नहीं चलाना चाहिए। आपको मैं फिर से आप इंटरव्यूअर वहाँ से पूछा पूछ लेगा जी बिना ब्रेक का मान लीजिए कि दो किलोमीटर दूरी पे गैरेज है और आपका दो गैरेज से दो किलोमीटर पहले ही क्या हो गया है, वाहन का ब्रेक फेल हो गया है, तो वहाँ तक आप जा सकते हैं धीरे धीरे। तो बिल्कुल आप वहाँ पे मतलब ये वो आपको फंसाएगा जो आप हाँ बोलिए और वो वही सुनने को सुनने के लिए तैयार बैठा रहेगा और ताकि आपको फेल करे। लेकिन आपको क्या बोलना है, नहीं बिल्कुल नहीं, ब्रेक के साथ खेला नहीं करना है, क्योंकि बिना ब्रेक के वाहन चलाना अपराध भी है और करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि इससे जान माल की क्षति आपको भी हो सकता है और सामने जो वाहन चला रहे हैं सड़क पे या सड़क पे चल रहा है या दूसरे लोग को लोगों को भी क्षति हो, हो जाएगी। ओके, तो ऐसा कभी नहीं करना है, बिल्कुल वहाँ पे नकार दीजिएगा। इंटरव्यू और आपको अगर कुछ भी करे कैसे भी बोलवाना चाहेगा जो दो किलोमीटर तक चल के चले जाएंगे, लेकिन आपको वहाँ पे नहीं बोलना है। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है उसके बाद देखिए ब्रेक फेल के बारे में समझ गए। तो आपसे पूछा जाएगा ब्रेक फेल होने के बारे में, तो इतना चीज़ देखो, देखिए रटना नहीं है। मैं फिर से बता दूं कि ये ऐसा बुक है जिसमें सारी बात आप लोग ये ये मत सोचिएगा सर आने वाले कुछ टाइम में हम देख लेंगे क्या, आपको केवल एक बार ध्यान से पढ़ लेना है, रटने की ज़रूरत नहीं। अगर पढ़ लीजिएगा तो अच्छा से वहाँ से ये बुक से भी अच्छा जो लैंग्वेज है उससे भी अच्छा अपना देसी भाषा में इंटरव्यूअर को जवाब दीजिएगा और देसी भाषा में देना है ताकि इंटरव्यूअर भी खुश होके जहां अगर चार मार्क्स देना रहे वहां छः मार्क्स दे। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। तो खुश और खुश रहना है हमेशा, इंटरव्यू देने जाइएगा तो ये नहीं कि पूरा जो फैमिली का डिप्रेशन वगैरह जितना भी है पीछे का सब लेके वहां जाइएगा, अलग से ही झलक जाए कि बंदा खुश नहीं है। तो बंदा को हमेशा क्या करना है, खुश रहना है। चलिए देखते हैं क्या करना है। स्टेयरिंग फेल होना, स्टेयरिंग फेल होना अब यहाँ भी पूछा जाएगा कि बताइए स्टीयरिंग फेल हो जाए या फेल होने, होने जैसा लगे तो आपको क्या करना चाहिए। तो इसका इसके बारे में हम लोग देखते हैं। जब वाहन स्टेयरिंग व्हील को घुमाने पर मुड़ना बंद कर देता है। अब ये भी स्टेयरिंग फेल होना क्या है, क्या होता है कि स्टेयरिंग आप स्टेयरिंग से ही ना आप गाड़ी चलाते हैं, तो स्टेयरिंग से क्या होता है कि आप दायां मुड़ना है, बायां मुड़ना है, स्ट्रेट चलना है, सीधा जाना है, तो स्टेयरिंग के माध्यम से ही आप जानते हैं। तो यही यहाँ पे है कि स्टेयरिंग अगर मान लीजिए आप दायां मुड़ रहा है और मुड़ ही नहीं रहा है, मुड़ रहे हैं दायां और उसका जो व्हील है वो मुड़ रहा है बायां, तो ऐसे स्थिति को हम लोग स्टेयरिंग फेल होना बोलते हैं, जिसे स्टेयरिंग फेल होना कहते हैं। जब वाहन स्टेयरिंग व्हील को घुमाने पर मुड़ना बंद हो जाए तो इस, उसे स्टेयरिंग फेल होना बोलते हैं। और ये जो एक्सीडेंट का बहुत जैसे सुनते होंगे कि हाईवे के नज़दीक में बड़ा बड़ा हाईवे रहता है या सड़क के नज़दीक नज़दीक में दुकान वगैरह नहीं बनाने दिया जाता है। क्यों नहीं बनाने दिया? यही सब के कारण। कोई वाहन चल रहा है तो वाहन चल रहा है तो उसमें क्या होगा कि हाई स्पीड में हाई, मान लीजिए एनएच पे कोई कोई भी अगर सही एनएच रहता है ना तो एनएच के साइड में मार्केट नहीं दिया जाता है। एनएच से एक दो किलोमीटर हटा के मार्केट बनाया जाता है। ये नहीं कि एनएच के साइड में ही बाजार बना दिया जाए, ऐसा नहीं है, मार्केट नहीं बनाया जाता है एनएच के साइड में। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। तो क्या है कि स्टेयरिंग फेल हो जाता है और स्टेयरिंग फेल होने के कारण ही देखते हैं अगर रोड के बाजू में कोई दुकान रहता है तो दुकान में गाड़ी घुस जाता है। तो न्यूज़ में भी देखते होंगे कि स्टेयरिंग फेल हो जाने के कारण ये गाड़ी, ये वाहन इस दुकान में घुस गया, इतने लोगों की मौत हो गई। तो ये सब स्टेयरिंग फेल होने के कारण दिखता है। यदि आपको लगे कि स्टेयरिंग फेल हो रहा है तो वाहन को धीमा कर ले। अगर आपको स्टेयरिंग में थोड़ा बहुत भी प्रॉब्लम दिख रहा है ना तो धीमा कर ले और उसको सही करने की कोशिश करे। ओके, उसके बाद देखिए, ब्रेक तभी लगाए जब दुर्घटना से बचने के लिए ऐसा करना आवश्यक हो। हमेशा मैं बता दूं, कभी-कभी होता है कि स्टीयरिंग फेल रहता है, ब्रेक लगाते हैं तो वो उल्टा उल्टा रिएक्शन करता है। न्यूटन का थर्ड लॉ पर है ना, तो सेम यहाँ थर्ड लॉ आ जाता है। तो ये ध्यान रखिएगा। यदि आपको ब्रेक लगाने लगाने भी पड़े तो धीरे धीरे लगाए। स्टीयरिंग फेल होने पर ब्रेक कम लगाए। आपको क्या करना है, धीरे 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 गाड़ी को रोक लेना है समय। अगर मान लीजिए कि ब्रेक लगाना हो तो ये नहीं कि जैसे एक बार ब्रेक लगाते वैसे आपको ब्रेक नहीं लगाना है, क्योंकि स्टीयरिंग और ब्रेक में रिएक्शन उल्टा होने लगता है। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। अगर ब्रेक लगाने की टाइम आ जाए तो वो एकदम धीरे से लगाना है। अचानक ब्रेक लगाने से वाहन नियंत्रण से बाहर हो जाता है। और हमेशा देखिए, एक अच्छे चालक स्टीयरिंग फेल होता है ना तो वो धीरे धीरे रुक जाता है, लेकिन नया नया नौसिखिया ड्राइवर रहता है ना, वो क्या देखता है, गाड़ी स्पीड में स्टीयरिंग फेल है और ब्रेक लगा दिया, तो क्या होता है कि गाड़ी वो अनबैलेंस हो जाता है और इधर उधर क्या हो जाएगा कि या तो पलटी मार देगा या इधर उधर मतलब चला जाएगा। तो इसलिए जब स्टीयरिंग फेल हो तो ब्रेक नहीं लगाना है। ओके, अगर ब्रेक लगाने की ज़रूरत हो तो धीरे धीरे, अचानक ब्रेक लगाने से वाहन नियंत्रण से बाहर हो जाता है, आपके नियंत्रण में नहीं रहेगा। इंजन बंद होने पर पावर स्टीयरिंग व्हील से सख्त होने की संभावना रहती है। ऐसे में वाहन को ड्राइवर कर, ड्राइव करते हुए शीघ्र स्टार्ट करने का प्रयत्न करें। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि स्टीयरिंग फेल हो गया, ब्रेक वो हो गया, ब्रेक फेल हो गया, तो ड्राइवर एक और गलती करते हैं कि इंजन बंद कर देते हैं। इंजन नहीं बंद करना चाहिए। मैं फिर से बता दूं कि ये काम भी भूल से नहीं करना है कि इंजन को बंद कर दीजिए। मतलब साइंटिस्ट हमारे यहाँ बहुत है ना, तो ऐसा नहीं कि इसलिए ना बोला जाता है कि आप पढ़े लिखे ड्राइवर है। मतलब दिल्ली पुलिस में ड्राइविंग के लिए किसी को क्यों नहीं रखा जाता है? आपने रिटन एग्जाम दिए हैं, फिजिकल दिए हैं, उसके बाद आपको इंटरव्यू और ड्राइविंग टेस्ट लिया जाएगा। क्यों? यही सब के लिए ना, आ यही सब वहाँ पूछा जाएगा, तो यही सब ना आपको बताना है, ध्यान रखिएगा ये चीज़। तो उसके बाद ये अचानक ब्रेक, ये तो हो गया, क्लच पैडल को दबाकर और चाबी को घुमाकर वाहन स्टार्ट किया जा सकता है। अगर मान लीजिए वाहन बंद हो गया है तो क्लच पैडल को दबा के और वाहन को स्टार्ट कर, फिर भी यदि गाड़ी स्टार्ट ना हो तो आपको वाहन को रोकना पड़ सकता है। ध्यान रहे कि यदि आपके वाहन में पावर ब्रेक हो तो आपको वाहन रोकने के लिए ब्रेक जोर से दबानी पड़ सकती है। पावर ब्रेक रहती है, ब्रेक के बारे में हम बताएंगे। फिर से मैं बता दूं, ब्रेक और ब्रेक के टाइप के बारे में एक स्पेशल वीडियो लाएंगे जिसमें दस से दस से पंद्रह मिनट का वीडियो रहेगा, क्योंकि आपको वहाँ ब्रेक से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Study with crazy Guru YouTube channel के साथ आप जुड़े हैं तो बस अपनी फिक्र होके रहिए। इंटरव्यूअर अगर इंटरव्यू देने जाइएगा ना तो इंटरव्यूअर सोच में पड़ जाएगा कि इतना जानकारी इसके पास कैसे है। ओके, तो ये हो गया। तो वाहन स्टीयरिंग फेल होने के बारे में इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ऐसे बुक लिए हैं तो बुक में पूरा ये ध्यान से देख लीजिएगा और बुक परचेस कर लीजिए, ये सब बुक का पार्ट है। उसके बाद देखिए टायर फटना, चलते हुए अचानक टायर फटने की फटने से वाहन पूरी तरह नियंत्रण से बाहर हो जाता है। कभी-कभी क्या होता है, देखते हैं कि वाहन स्पीड में है, वाहन स्पीड में रहता है और टायर बूम से आवाज़ कर देता है, करता है। कैसे? बूम से। तो क्या होता है वहाँ पे नियंत्रण से बाहर चला जाता है। बोलिएगा सर टायर फटने से क्या हो जाएगा? देखिए व्हील का जो चार व्हील है, मान लीजिए फोर, चार, चार व्हीकल में चार व्हील लगा हुआ है, जो चक्का है चार चक्का लगा हुआ है, तो चारों चक्का पे समान लोड आता है। तो समान लोड आएगा तो मान लीजिए इसका है कि ये टायर ये ब्लास्ट किया, तो ब्लास्ट किया तो ये एक्शन का रिएक्शन, जितना फोर्स यहाँ इसमें देगा ना पृथ्वी पर, पृथ्वी ही उतना फोर्स उसको देगी। उसके बाद लोड भी है, जो गाड़ी का लोड है ये चारों पर बराबर में है, लेकिन अब किस पे तीनों तीनों पे आ जाएगा और इस पे नहीं आएगा। ऊपर से इसमें रिएक्शन मिलेगा, फोर्स मिलेगा, फोर्स मिलेगा तो क्या है, गाड़ी है जो निय, मतलब नियंत्रण नियंत्रण से अपना खो बैठेगी। ओके, तो इसलिए बोला जाता है कि नियंत्रण से बाहर हो जाती है। अंग्रेजी में इसे ब्लो आउट कहते हैं। फिर से मैं बता दूं, वहाँ पे इंटरव्यूअर आपको फंसाएगा, यहाँ इंग्लिश के साथ भी खेलेगा, पूछेगा ब्लो जो ब्लो आउट है वो क्या है, तो टायर आपको क्या आंसर देना है, सर टायर फटना ही तो ब्लो आउट है ना। तो इससे क्या होता है ये भी पूछ सकता है, तो उसके बारे में भी देखते हैं। देखिए, ऐसी स्थिति में आप स्टीयरिंग व्हील को कसकर पकड़े रहे, यानी कि आपको क्या करना है, स्टीयरिंग व्हील अगर कंट्रोल कर लीजिएगा ना, स्टीयरिंग व्हील क्या होता है कि अनकंट्रोल हो जाता है। क्या होता है कि अगर सीधा जा रहा है तो वो दायां बायां भागने का कोशिश करता है। तो वाहन को सीधा रखे तथा धीरे धीरे एक्सेलेटर से पैर हटाए। एक्सेलेटर से क्या करना है, आपको धीरे धीरे पैर हटाना है। अचानक ब्रेक न लगाए। बहुत सारा मूर्ख ड्राइवर होते हैं जो अचानक ब्रेक लगा देते हैं, तो उससे भी देखिए सब फोर्स का यहाँ पे खेला है। इसलिए ना बोल रहे हैं कि जब, जब आप फोर्स सही फोर्स के बारे में सही जानकारी ले लीजिएगा तो मैकेनिकल इंजीनियर आसानी से बन जाइएगा। इसलिए ना फर्स्ट इंजीनियरिंग के दो तीन सेमेस्टर में केवल फोर्स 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 ही पढ़ाया जाता है, फोर्स के बारे में। ब्रेक केवल तभी लगाए जब वाहन का आपका नियंत्रण हो, यानी कि ब्रेक जब आपको लगे कि हाँ हमारा नियंत्रण आ गया है तब लगा के तब आपको रोकना है। अन्य वाहनों को ध्यान रखते हुए अपने वाहन को सड़क से पूरी तरह नीचे उतार ले, यानी कि अन्य वाहन है उसको ध्यान रखते हुए गाड़ी को सिंपल भाषा में बोलता है साइड में रख ले जहाँ पे यातायात में कोई बाधित ना हो। तो ये भी एक अच्छे चालक का गुण है कि मान लीजिए आपको कोई प्रॉब्लम है तो ये नहीं होना चाहिए कि आपके प्रॉब्लम के वजह से कोई और दूसरे ड्राइवर जो वाहन है वो प्रॉब्लम में आ जाए, तो ऐसा नहीं करना है। यातायात चालक के अच्छे चालक के अच्छे गुण का ये भी एक नियम है। और वो देखिए सारा क्लास हो चुका है, प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप जाके प्लेलिस्ट देखिए ना, वहाँ पे एकदम झमाझम तरीके से बताया गया है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जाएगा, आपकी लेन में सामने से आ रहा वाहन, मान लीजिए आप वाहन चला रहे हैं और आपकी लेन में सामने से कोई सीधा वाहन आ गया है, तब आपको क्या करना है, क्या सावधानी वहां पे बरतना चाहिए, तो ये सब के बारे में है। देखिए यदि आप अपनी लेन में सामने से किसी वाहन को आते हुए देखें तो तुरंत अपना वाहन धीमा करके ब्रेक लगाए और सामने से आ रहे वाहन के रास्ते से बाईं ओर हट जाए। हमेशा आपको क्या बताया गया है कि बाएं ओर चलना है, क्या किस ओर चलना है, बाएं ओर। सड़क में मतलब जो नियम पिछला वीडियो ही लाए थे जिसमें सड़क पर चलने का नियम है कि आपको अगर आप चल रहे हैं तो बाएं ओर चलना है और सामने से जो वाहन मतलब रा, रास्ता देना चाहिए वो दाहिना ओर देना चाहिए। तो आपको क्या करना है, अगर मान लीजिए सामने से कोई वाहन दिख जाए तो आपको क्या करना है, अपना वाहन धीमा करके ब्रेक लगाए और सामने से आ रहे वाहन के दाईं ओर हट जाए। ओके, उसके बाद टकराव से बचने के लिए दाईं लेन में जाने से बचे, क्योंकि हो सकता है दूसरी चालक अपनी लेन में जाने के लिए दाईं ओर से फिर से आपके सामने आ जाए। क्या है कि मान लीजिए ये हमेशा मान लीजिए इधर क्या हो गया, इधर दाहिना हो गया, इधर बायां हो गया, तो हमेशा आपको किस ओर, बाईं ओर चलना रहता है। तो अगर मान लीजिए कि ये सड़क है, सड़क पे आपके सामने से कोई ये गाड़ी आ रही है, तो आपको क्या करना है, सिंपल भाषा में समझ लीजिए कि ब्रेक मारते हुए इस साइड जाना है, न कि इस साइड जाना है, क्योंकि हो सकता है कोई और गाड़ी इधर से दाईं ओर से आ रहा हो और आपको ठोकर मार दे। इससे तो बच गए लेकिन इससे नहीं बच पाइएगा, तो इसलिए आपको इस साइड हमेशा अपनी बाईं ओर ही चलना है, किस ओर, बाईं ओर ही जाना है, ओके, ताकि टकराव से बच सके। उसके बाद देखिए, अगर वह वाहन आपकी ओर आना जारी रखता है तो सीधी टक्कर से बचने के लिए सड़क से नीचे उतर जाए। और नीचे भी किस ओर उतरना है, हमेशा मैं फिर से बताता हूँ, बाईं ओर। आपको इंटरव्यूअर वहाँ बताएगा कि इधर इधर खाली जगह है, तो आपको फिर से बोलना है नहीं, हमको किधर हमेशा अपना अपना दिशा यानी कि बाईं ओर ही जाना है, दाईं ओर नहीं जाना है, ध्यान रखिएगा ये चीज़, ओके। उसके बाद देखिए, हॉर्न बजाए वह हेडलाइट चमकाकर उस चालक को सावधान करे, क्योंकि हो सकता है वह नींद में हो अथवा उसका ध्यान कहीं और हो। यानी आपको जोर से हॉर्न बजाना है और जो लाइट वगैरह दिया गया है तो वो लाइट लाइट वगैरह आपको क्या करना है, उसमें ए, मतलब लाइट वगैरह दिखा के उस चालक को जागरूक करना है, भाई तुम अपने लाइन से भटक रहे हो, अपने लाइन में आओ, ओके। तो ये ध्यान रखिएगा। तो उसके बाद क्या है, तो यहीं रहने देते हैं। उसके बाद देखिए, सड़क से नीचे उतरना, हेडलाइट खराब होना, सब देखेंगे, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद वाहन के हुड बॉनेट को अचानक खुल जाना, एक्सेलेटर पैडल का अटक जाना, सब पूछा जाएगा। रेल की पटरियों पर वाहन का अटक जाना इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा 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 ही जाएगा। उसके बाद देखिए, फिसलन या बाढ़ प्रभावित या गीली सड़क, इस पे आपको क्या करना चाहिए। आग लगना या ओवर हीटिंग होना इंजन में, तब क्या करना चाहिए, ये सब आपसे पूछा जाएगा, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Study with crazy Guru team के साथ आप जुड़े हुए हैं तो आपको इंटरव्यू के टेंशन लेने की जीरो परसेंट एकदम टेंशन लेने की जीरो परसेंट और जो पास होने की है वो हंड्रेड परसेंट है। तो हमारा बुक अभी तक परचेस नहीं किए हैं तो ये जो नंबर दिया गया है, नंबर पे आप पेमेंट करके एट्टी रुपीज मात्र seven five six four eight six four four five nine Shashi Kumar के नाम से सेव कर लीजिए। व्हाट्सएप पे जुड़िए, पेमेंट पेमेंट करके पेमेंट स्क्रीन हमें सेंड कर दीजिए। व्हाट्सएप पे पीडीएफ फॉर्मेट में बुक भेजा जाएगा, पीडीएफ में पासवर्ड रहेगा, पासवर्ड आपके अनुसार रहेगा, हो सकता है आपका मोबाइल नंबर हो, आपका डेट ऑफ बर्थ हो, जो आप चाहोगे वो पासवर्ड रहेगा। और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।